Good afternoon sir.
Good afternoon good afternoon. तुम टाइम से पहले मुझे आके एक बार तुमने रिमाइंड किया, तब मैं दूसरे मीटिंग में था, तो फिर मैं तुम्हारा उठा नहीं पाया क्योंकि ऑफकोर्स दूसरे का टाइम था ना।
Yes. Yes sir, मैं ट्राई कर रहा था कि कनेक्ट।
तुम्हारा टू थर्टी मुझे मुझे समझ में आ गया कि तुम सोच रहे हो कैसे होगा, देख लेते हैं एक बार पहले से कैसा रहेगा। शुभम आवाज क्लियर आ रही है? थोड़ा वीडियो प्रॉब्लम तो नहीं है?
हेलो।
चलो ओके।
Yes sir.
तो ये बताओ कहाँ से हो तुम शुभम?
सर मैं गोरखपुर का रहने वाला हूँ और अभी मैं गाजियाबाद में हूँ सर, पॉलिटेक्निक कर रहा हूँ, थर्ड ईयर में हूँ सर।
अच्छा, गाजियाबाद में हो और पॉलिटेक्निक कर रहे हो, ओके नाइस। कौन से कॉलेज से कर रहे हो?
गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गाजियाबाद।
अच्छा, गोरखपुर में कहाँ से हो? देवरिया वगैरह से हो या फिर गोरखपुर से हो?
बांस गांव से सर।
बांसगांव से, ओके। बांसगांव तो मुझे लगता है गोरखपुर से साठ सत्तर किलोमीटर है।
यस सर। चालीस किलोमीटर।
चालीस किलोमीटर है। चलो बढ़िया है। मैं इलाहाबाद सोच ली, मुझे पता है थोड़ा बहुत, तो वो जानकारी रखता हूँ अपने आसपास हर जगह।
Yes.
एक दो काम भी मैंने गोरखपुर में किया है कंस्ट्रक्शन का।
Yes sir.
चलो फिलहाल तो अभी तुम सोच रहे हो कि आगे क्या करूं, ये ग्रोथ है या कुछ और है?
Yes sir.
यही है।
Yes sir, यही।
देखो अगर आगे कुछ बीटेक वीटेक करने का प्लान है या फिर अब जॉब करके पैसा कमाना है?
नहीं सर, जॉब भी करना है और उसके साथ बीटेक में एडमिशन भी लेना है सर। मतलब बीटेक भी चलेगा और जॉब भी करेंगे।
बीटेक भी चलना है और जॉब भी करोगे, ओके। तुम जब पढ़ते हो तो तुम्हारा भी सोम का पेपर कौन से सेमेस्टर में था?
सोम का सर थर्ड सेमेस्टर में था।
कैसा लगा तुमको सोम?
अच्छा लगा सर।
rcc कैसा लगा?
rcc भी सर अच्छा है, पूरा समझ में आया था।
अच्छे से?
हम्म।
ओके ठीक है। ये मैं क्यों पूछ रहा हूँ, उसके हिसाब से मैं तुम्हें बताता हूँ प्रोफाइल आगे का, ठीक है। मुझे आइडिया आ गया कि तुम्हें अभी अगर तुम्हें सोम अच्छा लग रहा है, rcc अच्छा आ रहा है, तो तुम्हें अपने आप को डेडिकेट करना चाहिए स्ट्रक्चर्स की तरफ, ठीक है। और क्योंकि तुमने बोला कि मैं आगे बीटेक करना चाह रहा हूँ, इसलिए मैंने तुमको स्ट्रक्चर्स बोला।
Yes sir.
अगर तुम बोलते कि आगे मेरी पढ़ाई नहीं करना चाहता हूँ, सिर्फ पैसा कमाता, तो मैं तुमको बताता बीम इंजीनियरिंग की प्रोफाइल, ठीक है। लेकिन तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर है कि तुम्हें इसके बाद साइड में अपना बीटेक कहीं से चलाना है और अपना कहीं ना कहीं से जॉब करके पैसे भी कमाना है, राइट, ठीक है।
Yes sir. Yes.
तुमने कुछ सीखा हुआ है अभी सॉफ्टवेयर वगैरह में कुछ?
Yes sir, autocad मैंने सीखा है यूट्यूब से, आपने भी यूट्यूब पे पढ़ाया था तो वहाँ से मैंने सीखा है।
अच्छा,
यस सर, और प्लान वगैरह मैं बना लेता हूँ।
ओके ओके, प्लान वगैरह बना लेते हो, थोड़ा बहुत काम आता है मतलब, राइट।
Yes yes sir.
तो तुम क्या कर लो ब्रदर, तुम जाओ स्ट्रक्चर्स की तरफ, ठीक है।
Yes sir.
अब तुरंत तुम्हें स्ट्रक्चर्स पे कोई काम नहीं देगा, ठीक है। क्यों नहीं देगा? क्योंकि अभी तुम डिप्लोमा होल्डर हो, ठीक है।
Yes sir.
लेकिन तुम क्या कर सकते हो, तुम सब कुछ सीख कर रख सकते हो अभी से। जैसे कि तुमने सबसे पहले तुम क्या सीख लो, autocad और परफेक्ट करो, जैसे तुमको आता है उससे भी ज्यादा। ऑफकोर्स तुमने मेरे से भी सीखा, वो भी सीखा होगा, तो autocad और revit अच्छा कर लो, ठीक है। अब autocad और revit क्यों, revit आर्किटेक्चर revit स्ट्रक्चर दोनों, हाँ, इसके माध्यम से तुम्हें जॉब पक्का मिल जाएगी। मान लो अगर तुम गाजियाबाद में हो, दिल्ली नोएडा में बहुत जॉब है autocad और revit पे, ठीक है।
Yes sir.
और साथ में इन पे जॉब करते करते अपना बीटेक एक तरफ कंप्लीट करो, दूसरे तरफ STAAD Pro, ETABS, SAFE, manual designing, Excel designing, ठीक है, इसको पढ़ते रहो डेली। मतलब पहले स्टैट प्रो खत्म करो, फिर etabs, फिर safe, फिर मैनुअल, फिर एक्सेल, इनको सबको साइड बाय साइड पढ़ते रहो।
Yes sir.
तो मैं तुमको सजेस्ट करूंगा कि तुम एक बार Unique Civil ऐप तो तुम्हारे पास होगा होप, ठीक है, अगर ऐप है तो उसमें एक बार ऑल इन वन देख लो, ठीक है, all in one course, ठीक है। आवाज क्लियर आ रही है?
Yes sir.
ओके। उससे बेनिफिट क्या होगा तुमको? बेनिफिट ये होगा कि तुम्हें वो तो लाइफ टाइम के लिए है, तो उसमें तुम autocad और revit वाला सेक्शन, revit आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर, ये दो सेक्शन पढ़ के अभी अपना जॉब स्टार्ट कर लो, और फिर जॉब करते करते साथ में जब भी तुम्हें टाइम मिले STAAD Pro, ETABS, SAFE, manual, Excel, पूरा स्ट्रक्चर का जो सीरीज होता है वो उसके अंदर मैंने दे दिया है, ठीक है।
Yes sir.
तो जॉब करते करते उसको अपडेट कर लो, जैसे उसको अपडेट कर लोगे मैक्स पॉसिबिलिटीज होगी, तब तक में तुम थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में आ जाओगे बीटेक के।
Yes sir.
और जैसे बीटेक फाइनल करते हो तुम डायरेक्ट autocad revit तुम्हारा हाथ सेट ही रहेगा, स्टैट प्रो पे जॉब कर लो, और फिर तुम्हारा कैरियर अपने आप एडजस्ट हो जाएगा स्ट्रक्चर के लाइन में।
Yes सर मैं अभी क्या सोच रहा हूँ ना, मैं प्लानिंग किया हूँ कि जैसे अभी अ, मैं डिप्लोमा फाइनल ईयर है, इसके बाद तीन साल बीटेक में लगेंगे। तो सर मैं ये सोच रहा हूँ कि तीन साल में तब तक इंडिया में काम करूंगा, एक्सपीरियंस लूंगा, और उसके बाद मैं मूव करना चाहता हूँ फॉरेन किसी कंट्री में, एक दो साल मतलब काम करना चाहता हूँ। और सर उसके बाद मैं खुद का अपना स्टार्टअप कुछ करना चाहता हूँ, मैं जिस फील्ड में काम करूँगा। तो सर उसके रेफरेंस में बताइए कुछ।
फॉरेन क्यों जाना चाहते हो?
सर ऐसे ही मतलब एक्सप्लोर करने के लिए चीजें। और सर इसके पीछे और एक कारण है क्योंकि मेरे पापा भी मतलब छः सात साल से उनका कई कंट्री में रह चुके हैं, तो शायद इसीलिए हो सकता है।
ओके ठीक है, मतलब इन फ्यूचर तुम जाना चाह रहे हो बाहर।
Yes sir.
Yes sir.
राइट, ये फिक्स ही है कि तुम्हें एक्सप्लोर करना है, देखना है कि लोग क्या नया कर रहे हैं, तो वो कुछ इधर आके ट्राई करूँ रिलेटेड टू कंस्ट्रक्शन ना।
Yes. Yes sir.
हम्म अगर तुम ऐसा जाना चाह रहे हो तब तुम्हारे लिए बेटर ये रहेगा, क्योंकि अभी तुम ऑफकोर्स यहाँ पर तुम हो तो यहाँ पर तो यही काम करोगे, तुम फिर बीम में जाओ।
Yes sir.
ठीक है, रीजन क्यों है, रीजन बीम का क्यों मैं बता रहा हूँ। बीम एक ऐसी चीज है ब्रदर जिसमें डायमेंशंस केवल चेंज होंगे और तुम वहां जाके काम कर सकते हो। जैसे कि उसमें revit है, उसमें 3ds max है, tekla है, ठीक है।
Yes
अब इन सब का सब कुछ फिक्स है, फिर तुम स्ट्रक्चर में मत जाओ, क्योंकि स्ट्रक्चर में अगर जाओगे तो प्रॉब्लम ये होगी कि यहाँ का कोड अलग है, वहां का कोड अलग है, काम करने में प्रॉब्लम जाएगा तुमको, फिर तुम मिसगाइड हो जाओगे।
yes sir. Yes sir.
बेटर है तब बीम का भी, उसी में मैंने बीम भी दिया हुआ है, बीम में जाओगे तो बीम में कभी भी यहाँ पर जो वॉल की थिकनेस नाइन इंचेस है, वहां पर हो सकता है वो सेवनटीन इंचेस हो, क्योंकि कनाडा में जहां लकड़ी वाला बनता है वहां पर सेवनटीन इंचेस है। तो सिर्फ डायमेंशन चेंज होंगे और काम करने का प्रोसेस सेम रहेगा।
Yes. Yes sir.
गॉट इट? तब तुम बीम में जाओ ब्रदर, और बीम में इंडिया में जॉब आराम से मिल जाएगा, फॉरेन में तो बहुत इजीली मिल जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए क्या करो, autocad और revit को अच्छा कर लो।
Yes sir.
अगर तुम्हें बीम में ही अपना आप कहते हो, तो जैसे तुम जैसे तुम बताए उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अगर तुम बाहर जा रहे हो तो ठीक है। तो फिर क्या करो, autocad और revit अच्छा कर लो, इसके साथ नेविस वर्क पे फोकस करो, नेविस वर्क पे मतलब अच्छे लेवल पे, ठीक है।
Yes.
और नेविस वर्क के साथ ब्रदर तुम अच्छे से tekla स्ट्रक्चर्स का नॉलेज लो, tekla स्ट्रक्चर्स, ठीक है, क्योंकि उसके माध्यम से हायर लेवल की जॉब मिल जाती है tekla स्ट्रक्चर्स पे, ठीक है, बड़ी कंपनियां यूज करती है उसको।
Yes.
और इन सब के साथ अगर तुम्हें टाइम मिलता है एमएसपी, माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट, ठीक है, ये थोड़ा ला, लास्ट का पोजीशन है, एमएसपी को बाद में सीखो, पहले मैक्स, 3ds max, revit, सबसे इंपॉर्टेंट revit, फिर नेविस वर्क, फिर 3ds max, टाइम मिले तो स्केचअप भी सीख लो, नहीं भी सीखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, tekla स्ट्रक्चर्स, और फिर एक्स्ट्रा टाइम बचता है तो एमएसपी, माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट, क्योंकि वो तुम्हें प्रोजेक्ट मैनेजर बनने में हेल्प करेगा, बीम मैनेजर बनने में हेल्प करेगा,
Yes. Yes sir.
ठीक है। इस तरह से तुम जा सकते हो विश्व।
और सर जैसे बिजनेस के क्या क्या ऑप्शन है इसमें, क्योंकि मैं अ, चार पाँच साल काम करने के बाद मैं खुद अपना कुछ करना चाहता हूँ।
ओके, देखो फिलहाल तो तुम्हें पहले चार पाँच साल, ठीक है, इमेजिनेशन पहले से कर लो, इसमें बहुत ज़्यादा काम कर सवा सकते हो। इसमें तब तुम काम करवाओगे जब तुम अपार्टमेंट्स वगैरह खुद से डिजाइन करके सेल करोगे, ठीक है।
Yes sir.
जैसे अभी हम लोग का नेक्स्ट स्ट्रेटजी इसी पर चल रहा है कि अभी तक हम लोग रेसिडेंशियल हाउसेस बनाते थे, बट अभी हम लोग 2022 में हमारा हमारा प्लान चल रहा है कि हम लोग अपार्टमेंट बना के सेल करेंगे। तो दिस इज लाइक कि हमने थोड़ा सा अपने आप को बढ़ाया। हम पहले डिजाइन करते थे केवल, अब डिजाइन के बाद अब design plus residential House का कंस्ट्रक्शन करते हैं अभी हम लोग।
Yes sir.
अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है 2022 का टारगेट है कि हम अपार्टमेंट्स बना के सेल करेंगे।
तो तुम क्या कर सकते हो, तुम जब रिटर्न आते हो कभी इन फ्यूचर, वैसे तो अभी उसके बाद ही सोचना चाहिए, बट रिटर्न आते हो तो तुम पैसे इन्वेस्ट करके अच्छे अच्छे apartments with full facilities BIM के माध्यम से चेक कर सकते हो ना फैसिलिटीज, सोलर पैनल है, गार्डन है, स्विमिंग पूल है, सारी फैसिलिटीज के साथ सोसाइटी जनरेट कर सकते हो।
Yes sir. Yes.
अब उसके लिए फंड ज्यादा लगेगा, ठीक है। सोसाइटी जनरेट करके, मेरा भी जो सोसाइटी है बट वो 2025 के बाद है, 2025 तक हम लोग सिर्फ अपार्टमेंट सेल करेंगे छोटे छोटे, क्योंकि जब फंडिंग हो उसके हिसाब से काम करना चाहिए।
Yes.
तो मतलब मैं यही तुमको सजेस्ट करूंगा, फिर तुम जाओ वहां पे बीम में काम करो, पैसा डेफिनेटली ज्यादा कमाओगे, वापस आओ यहाँ पर लैंड में इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है।
Yes.
थोड़ा बहुत छोटी सी सोसाइटी पहले जनरेट करो, पैसा होता धीरे धीरे बड़ा होता ही जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आके अफोर्डेबल हाउसेस बनाना स्टार्ट करो जिसको सब कोई अफोर्ड कर सके, उनके प्राइस में आ जाए, ठीक है। Plus with best material quality, थोड़ा बेनिफिट कम लो, चीजें ज्यादा दो, ठीक है।
Yes. Yes.
इस तरह से धीरे धीरे अगर स्टार्ट करोगे तो एज ए बिल्डर बहुत अच्छा ग्रोथ कर ले जाओगे, ठीक है।
Yes sir.
क्योंकि अभी तुम लोग के साइड जो गोरखपुर है, अगर बाबा जी फिर से आ गए तुम्हारे यहाँ तो पूरा सिटी ही बना लेंगे, तुम्हारा पूरा एरिया सिटी में आ जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
हर नेता करता है, वो कोई गलत नहीं कर रहे हैं, हर नेता अपने विकास करता है क्षेत्र का, क्योंकि उसको वोट तो चाहिए ना अपने क्षेत्र से, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
तो जिस हिसाब से डेवलप हो रहा है तुम कर, हाँ बोलो, और कोई क्वेश्चन?
तो सर बीम पे मुझे फोकस करना चाहिए और जैसे अभी autocad revit तो मैं जब डिप्लोमा फाइनल होगा अच्छे से कंप्लीट कर लूंगा और कोशिश करूंगा कि इसमें जॉब लूं और उसके साथ चीजें सीखता जाऊं, तो ये सही रहेगा।
करेक्ट करेक्ट, यही सही रहेगा,
हम्म,
यही सही रहेगा, ठीक है। यही मतलब इसमें देखो क्या होता है, मार्केट में बहुत से लोग हैं जो बहुत अच्छा अच्छा बीम सिखा रहे हैं, ठीक है।
ठीक है
मैंने भी सिखाया हुआ है, ठीक है, पूरा का पूरा तुम्हें कोर्स ही दिया हुआ है, और भी बहुत से लोग हैं, ठीक है।
yes.
तुम उनके रिव्यूज पढ़ो, जहां तुमको अच्छा लगता है कि यार ये चीज, ये जगह बंदा अच्छा है, इसकी पढ़ाने की स्टाइल इजी लैंग्वेज है, ठीक है, वहां तुम चले जाओ और बढ़िया से तुम revit और autocad पे जॉब स्टार्ट कर दो।
Yes.
मैं बोलता हूँ थर्ड ईयर का वेट क्यों कर रहे हो, अपडेट से अपडेट करो ना, क्योंकि कभी भी रेंडरिंग को डेवलप करने में दो से तीन महीना लगता है, अच्छे क्वालिटी का बनाने में दो से तीन महीने की प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट होगी।
यस सर अभी।
तो अभी से करोगे, जैसे तुम्हारा इंजीनियरिंग कंप्लीट होगा तो मस्त क्रीम होकर निकल जाओगे फटाफट जॉब में,
यस सर।
ठीक।
सर ये revit स्ट्रक्चर में जो होता है इसको सर इसमें क्या काम होता है?
revit स्ट्रक्चर्स जब हम लोग जब बड़ी कंपनी में काम करोगे या फिर खुद का जब काम करोगे तो हमें ना थ्री में डिटेलिंग करना पड़ता है।
हम्म।
जैसे अभी तक हम लोग autocad में डिटेलिंग करते थे, ठीक है, ऐसे थ्री में डिटेलिंग होती है, ठीक है।
यस।
तो थ्री में डिटेलिंग करने के लिए उसकी रिक्वायरमेंट होती है, गॉट it.
यस।
तो उसको ये जब बड़े लेवल पर आप काम करते हैं, मान लो कि ये मेरे पास कोई स्लैब है, अब वो स्लैब में बहुत कॉम्प्लिकेटेड स्लैब हो गया है, समझ में नहीं आ रहा है कि steel कैसे डाला जाए, तो हमने एक बार उसकी ड्राइंग देख ली थ्री में, अच्छा ऐसे पड़ा हुआ है क्या, ओके ठीक है, तो बनाना इजी हो जाता है, इसलिए revit स्ट्रक्चर्स लोग यूज करते हैं।
ठीक है।
नेटवर्क खराब हो गया तुम्हारा?
यस।
हाँ बोलो, और कोई डाउट है?
और सर जैसे अभी हम लोग के यहाँ प्लेसमेंट वगैरह अब हो रहे हैं, जैसे मार्केट ओपन हो रहा है तो तो सर एल एन टी वगैरह कंपनियां आ रही हैं, बट सर ये जैसे अभी ये सब बीम वगैरह है, ऐसी रिलेटेड कंपनी नहीं आ रही है, जैसे वो डैम का काम करती हैं। तो सर क्या इस कंडीशन में क्या करना चाहिए सर?
नहीं जाना चाहिए। अगर आपका टारगेट फिक्स है कि I am going to do this, ठीक है, मेरा टारगेट फिक्स है कि मैं डाइट पर हूं और मुझे सिर्फ खीरा खाना है, अपने यहाँ खीरा बोलते हैं, बाहर ककड़ी बोलते हैं, मुझे सिर्फ काकड़ी खाना है, ले आने तो छप्पन भोग नहीं खाएंगे, हमारा टारगेट जो है हम उसी को खाएंगे, ठीक है।
Yes. Yes.
क्योंकि देखो क्या होता है कि तुम वहां प्लेसमेंट नहीं लोगे तो क्या तुम्हारा प्लेसमेंट ही नहीं होगा? होगा, ठीक है।
हो सर.
तुम तीन महीने में अपनी क्वालिटी इतनी इंक्रीज कर दो कि जो बीम की कंपनियां हैं, जो मॉडलिंग की कंपनियां हैं, revit मॉड्यूलर, बीम मॉड्यूलर की, उनको जब भेजो वो रेंडरिंग, तो वो बोले कि किया किसने है,
यस.
गॉट इट। और तब तक तुम उसको इतना लिंक्डइन पे, फेसबुक पे इतना शेयर कर दो, किसी न किसी के माध्यम से डेवलप होता रहे, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग जब आपका फिक्स हो कि मुझे यही लाइफ में करना है, तो इन सब चीजों में जाओगे टाइम वेस्ट होगा, ठीक है।
Yes sir.
और ये तो तुम्हें छोटी सी बोल रहा हूं, मैं अगर हूं तुम्हारे जगह पे, मुझे अगर बीम में मिलेगा पंद्रह हजार रुपए और किसी एक दूसरी प्रोफाइल में मुझे मिल रहा है तीस हजार रुपए, मैं दूसरी प्रोफाइल को नहीं करूंगा, सिर्फ बीम को करूंगा, ठीक है। रीजन क्या है? रीजन है कि मेरा लाइफ में एम फिक्स हो चुका है कि मुझे ये करना है। चलो, और कोई क्वेश्चन है? तुम्हारा लैग बहुत कर रहा है शायद, आई थिंक नेटवर्क तुम्हारे यहाँ प्रॉब्लम, ठीक है।
ठीक है सर। और सर लास्ट क्वेश्चन था कि जैसे अभी मार्केट जैसे नेटवर्किंग पे काम करना चाहिए कि नहीं?
हाँ किसमें?
सर अभी नेटवर्क डेवलप पे काम करना चाहिए कि नहीं, जैसे अपना जो भी काम कर रहे हैं उसको फेसबुक वगैरह पे या यूट्यूब पे ये सब डालना चाहिए?
हमेशा, ठीक है, नेटवर्क डेवलपमेंट हमेशा बेस्ट होता है, ठीक है, क्योंकि कल को तुम यहाँ इंडिया में हो या फिर फॉरेन में हो,
Yes. Yes sir.
ठीक है। अभी तुम्हारे यहाँ पे एक जगह तुमको पता होगा, तुम्हारे यहाँ से थोड़ा दूर है, सुल्तानपुर सुना होगा तुमने, सुल्तानपुर, ठीक है।
Yes yes sir.
मेरे सर, मेरे स्कूल के प्रिंसिपल थे, उनका आ, हम लोग को डिजाइन करके देना है, तो अभी कल ही काम आया था। तो अब उनको पता है मैं पुणे में हूँ, बट मेरा काम ऐसा है कि हम यहीं से करके उनको देने वाले हैं, तो मैंने उनको बोला संडे तक आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो तुम्हारा अगर अब मेरा नेटवर्क कैसे डेवलप है, वो मेरे स्कूल के प्रिंसिपल थे, ठीक है।
Yes sir.
अब मैं तुमको नेटवर्क डेवलप करने का एग्जाम्पल दिखाता हूँ कैसे हुआ। मेरे स्कूल के एक सर थे, मैं गया था ऐसे मिलने के लिए, तो वो सर ने बोला यार मेरा डिजाइन कर दो, उनका किया, उनको बेहतरीन लगा, तो फिर वो दूसरे को बताए, दूसरे को जब पता चला कि प्रिंसिपल साहब को जरूरत है तो प्रिंसिपल को बोले कि आकाश है उससे करवा लो, अपना ही बच्चा है और वो वहाँ पे कम कर रहा है। प्रिंसिपल साहब ने कर लिया। अब प्रिंसिपल साहब हमारे ऐसे हैं कि लगभग पूरा इलाहाबाद उनको जानता है। नो डाउट जब भी अब उनसे कोई बात करेगा मेरा नंबर उनके पास से शेयर होगा।
Yes sir.
मतलब मेरे पूरे सिटी में, वैसे तो मैं ऑलरेडी फेमस हूँ, मतलब फेमस मतलब वो वाली टिकटॉक वाला फेमस नहीं, मतलब अपने क्षेत्र में कि मुझे लोग जानते हैं कि मैं कौन सा काम करता हूँ, तो मेरे को काम तो आ ही जा रहा है, बट ऐसे जगहों से नेटवर्क कितना डेवलप हो रहा है, ठीक है।
Yes sir. Yes. Yes sir.
और ऐसे जगहों पे मैं कई जगहों पे फ्री में काम करता हूँ, ठीक है। फ्री में क्यों? क्योंकि नेटवर्क जल्दी एक्सप्लोर होगा, ठीक है।
यस.
तो इस तरह से अपने नेटवर्क बिल्कुल एस्टेब्लिश करना चाहिए तुमको।
Yes sir. ठीक है sir, thank you so much.
और कोई क्वेश्चन?
नहीं सर, बहुत काफ़ी अच्छा लगा सर बात करके।
चल आप एकदम सोच लो, सोच लो एकदम से शुभम कि अब मुझे सिर्फ और सिर्फ बीम में जाना है, ठीक है। दुनिया में चाहे जितना पैकेज कोई ले रहा है लेने दो, मेरा टारगेट तो बाहर जाने का है, बाहर से पैसा लेके आने का है, यहाँ पे सोसाइटी जनरेट करना, जो भी तुम्हारा एम है, ठीक है। तो बीम देखो, अच्छा बीम समझो कि जब है उसको अभी से सीखना, laptop अच्छा लो, ठीक है, no compromise Laptop, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
हो सके तो एक महीना खाना कम खाना, जूता जो 2000 का खरीदने वाले थे 200 का खरीद लो, पर laptop अच्छा, क्यों? वो हमारा इंस्ट्रूमेंट है, वही हमारी ताकत है, ठीक है।
Yes sir, आप एच पी पवेलियन लिया हूँ सर, जो आपने लिया था।
इंस्ट्रूमेंट से बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत मस्त Laptop, मैं उसी से भी कर रहा हूँ तुमसे बात।
Yes sir. Yes sir.
चलो thank you so much Shubham, all the best.
ठीक है सर, धन्यवाद, thank you so much.
हाँ okay Okay.